नमस्कार, मैं डॉक्टर हेमलता काटे, बाला देसाई कॉलेज पाटन। आज हम हिंदी साहित्य के इतिहास की जो मौलिक रचना है, पृथ्वीराज रासो, इसके काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालेंगे। इसके लिए मैंने उद्देश्य रखा है पृथ्वीराज रासो काव्य के काव्य सौंदर्य पर प्रकाश डालना। पृथ्वीराज रासो कवि चंद बरदाई लिखित हिंदी साहित्य के इतिहास की आदिकाल की एक मौलिक रचना है। यह एक विशाल महाकाव्य है। किसी भी काव्य का परिचय देखने के लिए उसे हम दो रूपों में देखते हैं, एक भाव पक्ष, दूसरा कला पक्ष। भाव पक्ष के अंतर्गत उस काव्य के कथ्य पर विचार किया जाता है, तो कला पक्ष के अंतर्गत उस काव्य का काव्य सौंदर्य बढ़ाने के लिए कवि ने काव्य के किन किन अंगों का प्रयोग किया है, इस पर विचार किया जाता है। अतः कवि चंद ने पृथ्वीराज रासो इस काव्य का काव्य सौंदर्य बढ़ाने के लिए किन अंगों का प्रयोग किया है, यह देखने से पहले पृथ्वीराज रासो एक विशाल महाकाव्य है। इसके चार संस्करण मिलते हैं। वह संस्करण कौन से है, इसका हम यहाँ सामान्य परिचय देखेंगे। पृथ्वीराज रासो के चार संस्करण। पहला संस्करण बृहद रूपांतर, इसमें 16,300 छंद है। दूसरा संस्करण मध्यम रूपांतर, इसमें 7000 छंद है। तीसरा संस्करण लघु रूपांतर, इसमें 3500 छंद है। और चौथा संस्करण लघुत्तम रूपांतर, इसमें 1300 छंद है। ऐसे यह एक विशाल महाकाव्य है। इस विशाल महाकाव्य में अपने काव्य सौंदर्य के बल पर उसे अलौकिक बनाने का काम कवि चंद बरदाई ने किया है। उसके कुछ अंग इस प्रकार: पहला कथानक रूढ़िया, दूसरा वस्तु वर्णन, तीसरा चरित्र चित्रण, चौथा प्रकृति चित्रण, पांचवा भाव एवं रस वर्णन, छठा अलंकार एवं छंद तथा भाषा। इसका हम थोड़ा विस्तार से परिचय देखेंगे। पहले कथानक रूढ़िया। कवि चंद बरदाई ने पृथ्वीराज रासो में कथानक रूढ़ियों का प्रयोग किया है। अतः कथानक रूढ़िया किसे कहा जाता है, ये जानना बहुत आवश्यक है। ऐसी घटना, ऐसे प्रसंग जो कथानक को आगे बढ़ाने के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं, ऐसे घटना, ऐसे प्रसंग जो इन प्रबंध रचनाओं में रूढ़ी की तरह प्रयुक्त होते हैं, उसे कथानक रूढ़िया कहा जाता है। पृथ्वीराज रासो इस काव्य में जो कथानक रूढ़िया आई है, उसकी सूची हमारे हिंदी साहित्य के इतिहास के आलोचक डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने हिंदी साहित्य के इतिहास का आदिकाल इसमें दिया है। वह इस प्रकार: कहानी कहने वाला सुग्गा, स्वप्न में प्रिय दर्शन, चित्र दर्शन, कीर्ति श्रवण से अनुराग, मुनि का शाप, रूप परिवर्तन, पराकाय प्रवेश, आकाशवाणी और षड ऋतु बारह मासा। इस प्रकार यह कथानक रूढ़ियों का प्रयोग पृथ्वीराज रासो इस काव्य में हुआ है। अगला पक्ष है वस्तु वर्णन। कवि चंद ने वस्तु वर्णन में अपनी सिद्धता का परिचय दिया है। उन्होंने वस्तु वर्णन में नगर, वन, उपवन, तत्कालीन शाही आलम का बहुत ही सुंदर ढंग से प्रयोग किया है। कवि चंद की दृष्टि से वस्तु वर्णन में युद्ध वर्णन, विवाह वर्णन और आखेट वर्णन महत्वपूर्ण स्थान रखता है। यहाँ मैंने युद्ध वर्णन का एक उदाहरण दिया है। न को हार नहीं जित रहे रही सुरवर, धर ऊपर भर परत करत अति युद्ध महाभर। अर्थात इस वक्त केवल केवल युद्ध ही हमारे सामने आता है। अगला पक्ष है भाव वर्णन। कवि चंद ने भाव वर्णन में श्रृंगार और वीर रस का अद्भुत समन्वय किया है। कारण इस काव्य के जो पात्र है पृथ्वीराज चौहान एक युद्धवीर और प्रेमवीर है, तो संयोगिता सौंदर्य और प्रेम प्रसंग की एक प्रतीक मानी जाती है। अतः कवि चंद ने इस काव्य में पृथ्वीराज के युद्धता, युद्ध का और वीरता का चित्रण किया है, तो इसे संयोगिता के सौंदर्य और प्रेम का मनोहारी चित्रण किया है। इसीलिए इस काव्य में श्रृंगार और वीर रस दोनों का समन्वय हुआ है। यहाँ मैंने संयोगिता के श्रृंगार का एक उदाहरण दिया है। बेई आवास जुगनी पुरई बेई सहचर मंडलीय, संजोग ययंपति कंत बिन मुहिन कछु लगत रलिय। अर्थात मेरे पास महल है, मेरे पास वही जोगीपुर है, वही सहचारिणियों का मंडल है, परंतु प्रिय पति के बिना मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता। यह संयोग श्रृंगार का उदाहरण प्रस्तुत किया है। अगला पक्ष है चरित्र चित्रण। पृथ्वीराज रासो एक विशाल महाकाव्य है। इसमें कथानक रूढ़ियों का प्रयोग हुआ है। अतः कवि चंद बरदाई ने यहाँ पात्रों का चरित्र चित्रण भी किया है। पृथ्वीराज रासो इस काव्य के प्रमुख तीन पात्र हैं। पहले है पृथ्वीराज चौहान, दूसरे है संयोगिता और तीसरे है चंद, कवि चंद। और तीनों पात्रों का चरित्र चित्रण बहुत ही सुंदर ढंग से प्रस्तुत करने का काम प्रस्तुत काव्य में हुआ है। अगला पक्ष है अलंकार और छंद। किसी भी काव्य का सौंदर्य अलंकार और छंदों से बढ़ता है। अलंकार कवि चंद ने बहुत ही सुंदर अलंकारों की योजना तत्कालीन काव्य में की है, क्योंकि कविचंद स्वयं एक रससिद्ध कवि है। इसके बारे में पंक्ति भी कही जाती है, रासऊ असंभु नवरस सरस छंदु चंदकीय अमीय सम श्रृंगार वीर करुण विभत्स मय अद्भुतई संत सम। अर्थात कविचंद ने पृथ्वीराज रासो इस काव्य में सभी अलंकारों का और सभी रसों का चित्रण किया है, जिसमें श्रृंगार है, वीर है, करुण है, विभत्स है, अद्भुत है और साथ ही साथ छंदों के अंतर्गत वार्णिक और मांत्रिक छंदों का प्रयोग किया है। यानी अलंकार और छंदों की दृष्टि से पृथ्वीराज रासो एक सुंदर काव्य हमारे सामने आता है। अगला पक्ष है प्रकृति चित्रण और भाषा। प्रकृति चित्रण में कवि ने षड ऋतुओं का वर्णन किया है। विशेषतः कविचंद की दृष्टि प्रकृति चित्रण में अधिक मात्रा में रमी है। इसकी भाषा है पिंगल भाषा, जो तत्कालीन ब्रजभाषा कही जाती है और वह तत्कालीन राजस्थानी भाषा का मिश्रण होती है। कविचंद ने इस काव्य में संवाद शैली का प्रयोग किया है, क्योंकि यह कथानक रूढ़ियों का प्रयोग हुआ है और संवाद शैली का बेजोड़ उन्होंने यह प्रयोग किया है। और तत्कालीन जो भाषाएं थी उन भाषाओं के विभिन्न शब्दों का प्रयोग भी कविचंद ने अपने काव्य में किया है। इस प्रकार प्रकृति चित्रण के साथ साथ कविचंद की भाषा संवाद शैली से युक्त है, विभिन्न शब्दों से युक्त है और अलंकार और छंदों से भी युक्त है। इस प्रकार पृथ्वीराज रासो इस काव्य का काव्य सौंदर्य हमारे सामने आता है। आपने ध्यान से सुना, धन्यवाद।